बुतल वाले बाबा ने एक महीला के पेट दर्द का इलाज एक सेकंड में कर दिया महीला ने बताया कि वे अपोलो हस्पिटल लखनोव में इलाज करने गई थी वहाँ से उसे कोई आराम ना मिलने पर बुतल वाले बाबा शुपास आई और बाबा ने एक सेकेंड में अपनी सक्टी से उसका दर्द जो है उच्छू मंतर कर दिया आखिर बोतल वाले बाबा ने उस महिला का इलाज कैसे किया इस रिपोर्ट में देखे वहां पर कब शेलाज हो रहा है अभी तिन चाद एक हफ्ता पहले तो दर्द नहीं तो दर्द नहीं था इस वक्त हम मौझूद हैं बोतल वाले बाबा के दर्बार में जहां पर यह जो हरियों महराज है वो बोतल बाबा के नाम से जाने जाते हैं हमारे साथ एक महिला भक्त मौझूद है इनका कहना है कि इनके पेट में जो है वो दर्द होता था और इन्हों लखनव में जो अपोलो हॉस्पिटल है वहां पर इलाज कराया था लेकिन इनको वहां पर किसी तरीके की कोई आराम नहीं मिली अभी यहां पर हमने देखा हमारे कैमरे में भी वो चीच कैश्च कैश्च है कि इनको दर्द हो रहा था धैंकर तरीके से और बाबा ने जो है इनका तुरंट इंस्टेंट इलाज जिसको बोलते हैं वो किया और इनका जो दर्द है वो पूरी तरीके से खतम हो गया हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है हम इसे जानेंगे कि किस तरीके से इनका बोटल वाले बाबा ने इलाज किया है मैं क्या नाम है आपका सामति कहां से आई हैं आप और यहां पर किस ने बताया आपको पीट में दर्द होता है तो आते हैं नहीं हम डॉक्टर के पास गए तोहां से दूसरी इलाज किये फिर इसके बाद हमारे पेट में दर्द हुआ तब हमें आए अभी यहां पर जब आपका गायब हो चैना किजिस तो किस तरीके से चार्द किया होगा नहुंने जल लौंगों दिये हैं मतलब जो इन्हों ने किया है आपको डॉक्तर की तरफ से जो भी एलाज आपका किया गया उस आपको कोई साइधा नहीं हुआ लेकिन आपको यहां पर जैसे ही आई हैं अब को भैंकर तरीके से दर्द हो रहा था और बाबा ने और आपका ठुरहम बढ़ जो है ऑखी हो इत्व हो मेरी तीफ हो गया मैंसे हो किपनी बार आ चुझ यह निगत, तिन शार बार आ चुक तो उसके बाद आपको दर्द शुरूआ लेकिन दर्द जो है वो बाबा ने दूर किया तो अभी आपने देखा कि इस तरीके से जो बाबा है उन्हों ने एक अज़िगा वो यहाँ पर इलाज किया और उनको इंस्टेंट जो है वो आराम मिल गया आप इसे बाबा का चमतकार माने या कुछ और इसे हम नहीं कह सकते हैं लेकिन जो हमारे साथ मौजूद है उनका मानना है कि इनका इलाज जो है वो बाबा ने किया है कानफ़ बेहाद से अभीशेग देवेजिए